कल प्रधानमंत्री narendra modi कुछ इस तरह से हमलावर हुए थे विपक्ष पर लोकसभा में। आज राज्यसभा में वो बोलने वाले हैं। तो आज राज्यसभा में हुंकार भरेंगे प्रधानमंत्री narendra modi और वो क्या कुछ बातें करते हैं इस पर वाकई हर किसी की नजर बनी रहेगी। और rahul gandhi ने लोकसभा में सरकार पर हमला बोलते हुए कहा था कि अग्निवीर योजना सेना पर थोपी गई है। इसी बात पर प्रधानमंत्री मोदी ने कल लोकसभा में जवाब काका हाथरसी की कविता के जरिए दिया था, आपको वो दिखाते हैं।
कि हमें तो लगता है कि ये जो अग्निवीर योजना है ये आर्मी के अंदर से नहीं आई, ये कहीं और से आई है, ये आर एस एस से आई है, होम मिनिस्ट्री से आई है। ये सीनियर आर्मी के लोगों ने कहा है, मैं नहीं कहना कि हमें लगता है कि ये ये आर्मी के ऊपर ये योजना थोपी गई है और ये आर्मी को कमजोर कमजोर करेगी।
लोग ऐसे निराशा में डूबे हैं, ऐसे निराशा में डूबे हैं। काका हाथरसी ने एक बड़ी मजेदार बात कही थी। काका हाथरसी ने कहा था, आगा पीछा देखकर, आगा पीछा देखकर क्यों होते गमगीन, जैसी जिसकी भावना वैसा दिखे सीन।
और कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने लोकसभा में पूछा था कि अडानी के साथ प्रधानमंत्री मोदी का क्या रिश्ता है। इस पर प्रधानमंत्री मोदी ने कल लोकसभा में जवाब दिया और कहा कि दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह बड़े घोटालों का दशक था।
हिमाचल में सेब की बात होती है अदानी जी, कश्मीर में सेब की बात होती है अदानी जी, पोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, एयरपोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर। अच्छा, हम सड़क पे चल रहे हैं, मैं पूछूं किसने बनाई? अदानी जी। इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है?
चार से चौदह आजादी के इतिहास में सबसे घोटालों का दशक रहा, सबसे घोटालों। वही दस साल यू पी ए के, वो दस साल कश्मीर से कन्याकुमारी, कश्मीर से कन्याकुमारी, भारत के हर कोने में आतंकवादी हमलों का सिलसिला चलता रहा दस साल तक।
ये मतलब स्पीच से सच्चाई दिखती है कि अच्छा, इंक्वायरी की बात नहीं हुई। अगर मित्र नहीं है तो ये कहते ठीक है मैं इंक्वायरी करा देता हूं, इंक्वायरी की बात नहीं हुई। डिफेंस इंडस्ट्री है, वहां पे शेल कंपनीज हैं, बेनामी पैसा घूम रहा है, उसके बारे में प्रधानमंत्री ने कुछ नहीं कहा। तो मतलब क्लियर है कि प्रधानमंत्री उनकी रक्षा कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं।
दुष्यंत कुमार ने बहुत बढ़िया बात कही है और दुष्यंत कुमार ने जो कहा है बहुत फिट बैठता है। उन्होंने कहा है, तुम्हारे पांव के नीचे, तुम्हारे पांव के नीचे कोई जमीन नहीं, तुम्हारे पांव के नीचे कोई जमीन नहीं। कमाल ये है, कमाल ये है कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं।
और जी मीडिया संवाददाता ब्रह्म प्रकाश दुबे इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। ब्रह्म, हमने देखा कल लोकसभा में सतासी मिनट तक प्रधानमंत्री मोदी बोले और यहां पर बड़े ही शायराना अंदाज में उन्होंने विपक्ष को घेरा। आज राष्ट्रपति के अभिभाषण पर वो राज्यसभा में बयान देने वाले हैं, क्या बोलेंगे आज, इस पर नजर बनी रहेगी।
बिल्कुल अदिति, देखिए कल जिस तरह से कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी नेताओं ने जो सवाल खड़े किए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अदानी से संबंधों को लेकर, उनका एक एक करके प्रधानमंत्री ने जवाब दिया और विपक्ष को घेरा भी। हालांकि प्रधानमंत्री ने कहीं भी अपने जवाब में ना राहुल गांधी का नाम लिया, ना कांग्रेस के किसी नेता का नाम लिया, लेकिन एक एक करके उन्होंने कांग्रेस पार्टी को ये जरूर याद दिलाया कि कैसे उनके कार्यकाल में घोटालों घपलों का दौर रहा है, कैसे उस दौर में आतंकवाद बढ़ता रहा है।
हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात यह रही अदिति कि प्रधानमंत्री ने जब धन्यवाद प्रस्ताव पर वो बोल रहे थे तो एक एक कर सरकार की जो उनकी सरकार के कामकाज हैं उनको आंकड़ों में भी गिनाया। उन्होंने कहा कि कैसे ग्यारह करोड़ किसानों को डायरेक्ट किसान सम्मान निधि जाती है, कितने टॉयलेट देश भर में बन गए हैं, कितने रसोई गैस के कनेक्शन मिल गए हैं। तो प्रधानमंत्री ने अपने सरकार के जो विकास कार्य हैं उनके आंकड़ों का भी हवाला दिया, साथ साथ में विपक्ष ने जो सवाल उठाए थे उनका जवाब भी दिया। आज देखिए जब राज्यसभा में प्रधानमंत्री बोलेंगे तो राज्यसभा में जो जी
ब्रह्म, लेकिन यहां पर जैसे राहुल गांधी का कहना था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण में कहीं भी जो आरोप लगाए थे राहुल गांधी, उनका जवाब देते वो नजर नहीं आए, राहुल गांधी का कहना था। आज राज्यसभा में वो क्या बोलते हैं इसको लेकर भी विपक्ष की भी नजर रहेगी कि क्या प्रधानमंत्री मोदी यहां पर अदानी मुद्दे को सीधे सीधे संबोधित करते हैं।
बिल्कुल अदिति, देखिए राज्यसभा में जिन जिन नेताओं ने अभी तक राष्ट्रपति के धन्यवाद प्रस्ताव पर विपक्ष के नेताओं ने बोला है, उन्होंने सबसे ज़्यादा अदानी मुद्दे को लेकर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेरा है और सरकार पर आरोप लगाए हैं। जाहिर तौर पर आज आज जब प्रधानमंत्री का जवाब होगा तो जो विपक्षी सांसदों ने, विपक्ष के नेताओं ने जो सवाल उठाए हैं उनका जवाब भी होगा। हालांकि प्रधानमंत्री अपने भाषण में कहीं भी सीधे तौर पर ना अदानी मामले का जिक्र कर रहे हैं, ना ही अदानी मामले को लेकर विपक्ष के जो नेताओं के जो सवाल थे उनका सीधा जवाब दे रहे हैं, लेकिन तंज जरूर कस, कस रहे हैं कि आखिर ये जब सवाल उठा रहे हैं लेकिन वो सवाल कौन उठा रहा है, कौन व्यक्ति उठा रहा है, उसकी विश्वसनीयता क्या है और जब वो खुद सरकार में थे तो क्या कर रहे थे, ये प्रधानमंत्री ने जरूर बताया। और खासतौर से देखिए कांग्रेस नेताओं को याद दिलाया कि उनके दौर में आतंकवाद कितना बढ़ रहा था, कितना करप्शन हो रहा था, किस तरह से टू जी स्कैम हुआ, किस तरह से कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ। तो प्रधानमंत्री कहीं ना कहीं विपक्ष के उन नेताओं को जो यू पी ए के दौर में सत्ता में रहे हैं, जो अब सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, उनका उन्हीं के अंदाज में जवाब दे रहे हैं, कटाक्ष कर रहे हैं, तंज कस रहे हैं। जैसा आपने कल तकरीबन डेढ़ घंटे के भाषण में देखा, अपने दर्शकों को बताया कि प्रधानमंत्री ने तमाम दुष्यंत कुमार के शब्दों में कहा, काका हाथरसी के शब्दों में कहा और विपक्ष पर तंज कसते हुए सीधा सीधा अपनी सरकार के आंकड़ों का हवाला दिया और ये बताया कि कैसे उनकी सरकार जनता के लिए, चाहे मध्यम वर्ग हो चाहे लोअर क्लास हो, कैसे उनकी सरकार काम कर रही है। देखिए अदिति, एक बात और है, कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन बातों का भी जिक्र किया कि किस तरह से मिडिल क्लास को देश में जो एन डी ए सरकार की स्कीम से उसका फायदा पहुंचा है। हालांकि जब हमने बाद में विपक्षी नेताओं से बात की तो कोई भी विपक्षी नेता प्रधानमंत्री के जवाब से संतुष्ट नहीं हुआ। हालांकि ये हमेशा होता है, आप सरकार की आलोचना हमेशा विपक्ष करता है, चाहे कितना ही जवाब कितना ही अच्छा रहे। और आज राज्यसभा में जब आप देखेंगी तो प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री का जो जवाब होगा और ज़्यादा विस्तृत होगा और उन तमाम सवालों को का जवाब होगा जो राज्यसभा में विपक्ष के नेताओं ने उठाए हैं।
हम्म हम्म
अदिति।
बिल्कुल ब्रह्म, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए।